हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने चैनल bankers way पर। मैं हूं अमृत कौर, आपके इंग्लिश एजुकेटर। तो जैसे कि आप देख सकते हैं vacancy of bank of India आपके सामने यहाँ पर है, which is B O I. आइए जानकारी हासिल करते हैं इस छोटे से सेशन में। एक गुजारिश है, सेशन को एंड तक, अंत तक ज़रूर देखें ताकि मैक्सिमम चीज़ें जो कि इस एग्जामिनेशन से जुड़ी हैं आप लोग के पास आ सके। और सेशन के बाद जो भी कुछ डाउट्स, क्वेश्चंस या क्वेरीज हैं, आप बखूबी अपने अपने वो डाउट्स कमेंट बॉक्स में लगा सकते हैं। सबसे पहले वो बच्चे जो कि इस लिंक को जानना चाहते हैं, देखना चाहते हैं कहाँ होगा, ये लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दूंगी और जो ये पूरा का पूरा पीडीएफ है वो भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर लगा दूंगी। आइए देखते हैं, थोड़ी सी नज़र डालते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर हमारे पास सबसे पहले जो bank of India, एक leading public sector bank having the head office is Mumbai, invites the applications for the recruitment of officers as mentioned below. यहाँ पर सबसे पहले जो हमें दिखाई दे रहा है, submission of the online application commencing from 27, यानी कि आज से ये डेट शुरू हो रही है और आज से लेकर तक 10 अप्रैल तक, टेंथ ऑफ अप्रैल तक, ये दो डेट्स बहुत मायने रखती है कि एग्जामिनेशन का डेट स्टार्टिंग क्या है और क्लोजर। स्टार्टिंग से भी ज़्यादा I think closure बहुत मायने रखता है और समय के अनुसार, समय के रहते इसको भर लीजिए ताकि ये जो कुछ लेट मिनट हैसल्स होते हैं वो आप अवॉइड कर सकें। ठीक है, देखते हैं यहाँ पर रेलेवेंट एज एंड क्वालिफिकेशन क्या है। Relevant date for the age and qualification, this will be first second 2024 and यहाँ पर टेंटेटिव डेट अभी ये अलग से आएगी तो उसको भी हम यहाँ पर देख लेंगे। बात करते हैं बच्चे डिटेल्स फॉर द पोस्ट. अब यहाँ पर अलग अलग पोस्ट हैं, जैसे कि क्रेडिट ऑफिसर की पोस्ट है, स्ट्रीम है जीबीओ और स्केल है M M G S two. ये सभी चीज़ें अभी तुरंत तो समझ में नहीं आएंगी, बट धीरे धीरे जब आप नोटिफिकेशन को समझेंगे, गहराई तक जाएंगे। जैसे कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बच्चों को क्या लगता है कि मैम सैलरी क्या होगा, फिर बच्चों का तुरंत क्वेश्चन होता है कि मैम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, यानी कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन की जो डिटेल्स है वो क्या होने वाली हैं, तो वो सभी देखेंगे। तो यहाँ पर एससी की 3, एसटी की 1, ओबीसी की 6, ईडब्ल्यूएस की 2, 13 और टोटल 25 वैकेंसीज यहाँ पर देखने को मिली। Age as on first September 2024 की बात करें तो प्यारे बच्चों मिनिमम 23 और मैक्सिमम यानी कि 23 से 35 साल वाली ब्रैकेट के जो कैंडिडेट्स हैं वो इसको यहाँ पर अपीयर कर सकते हैं। आइए देखते हैं आगे की जानकारी। अगली पोस्ट है हमारे पास, तो आप देख सकते हैं पोस्ट वाइज, यहाँ पर आप देख सकते हैं प्यारे बच्चों post wise chief manager economist, chief manager IT database administrator, chief manager IT cloud, IT network, IT system, IT infra, IT, IT info security and marketing, chief wealth manager. इन सभी की पोस्ट के साथ साथ आपको यहाँ पर स्ट्रीम दिया है, स्केल भी दिया है, Vacancy category wise vacancy भी दिया है और मिनिमम और मैक्सिमम एज भी यहाँ पर आप लोग को दिया है। तो आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अनुसार, अपनी एज के अनुसार इस वैकेंसीज़ को, इन इन वैकेंसीज़ को ज़रूर देखना। पीडीएफ नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप तक ज़रूर पहुंच जाएगी। ठीक है बच्चे, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर टोटल हमारे पास हमने देखा नौ वैकेंसीज यहाँ थी और पच्चीस हमने ऊपर देखी थी, जी हाँ यहाँ पर। ठीक है, चलिए फिर हमारे पास यहाँ पर कुछ इसी प्रकार से ऐसे करते काफ़ी सारी वैकेंसीज हैं और बयासी वैकेंसीज कुछ यहाँ पर आपके पास यहाँ पर आ गई। फिर कैटेगरी वाइज हमने देखा सत्ताईस, तो सत्ताईस, बयासी, नौ और पच्चीस, ये आपने यहाँ पर सारा देख लिया। आइए अब ये एब्रीविएशंस आपको सारा पता है। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा स्केल के ऊपर। जो बेसिक स्केल पे है वो बेस पे क्या होने वाला है, उसके ऊपर अलग जो अलाउंसेस वगैरह लगेंगे वो क्या क्या रहेंगे, एक बार उसको ज़रा देख लेते हैं। यहाँ पर कहता है पे स्केल की बात करें तो जी हाँ, पे स्केल की बात करते हैं तो basic pay as below and the other allowances and the perquisites as applicable. यहाँ पर बात करते हैं हम मिडिल मैनेजमेंट ग्रेड स्केल, जिसको हमने यहाँ पर एम एम जी एस टू के नाम से सबसे पहले वाली वैकेंसी में, सबसे पहले वाले पोस्ट में देखा था, उसको ज़रा पढ़ते हैं। एग्जिस्टिंग है यहाँ पर forty eight one seven zero से सेवनटीन फोर्टी, यानी कि ये under revision as per the pay as per the ninth joint note six four eight zero, twenty four forty one, six seven six one zero, twenty six eighty ten, और ये मतलब कि ये सारा अभी एग्जिस्टिंग स्केल ऑफ पे चल रहा है। आप चाहेंगे तो मैं अलग अलग से कैटेगरी वाइज के ऊपर और पोस्ट के ऊपर मैं एक प्रॉपर स्केल के अनुसार, सैलरी के अनुसार सेशन भी आप लोग के लिए कर दूंगी। फिर यहाँ पर हमारे पास आ रहा है एम एम जी एस थ्री के ऊपर आधारित, यानी कि middle management grade scale three की प्यारे बच्चों यहाँ पर बात हो रही है। स्केल थ्री की बात यहाँ पर हमने देखी, यहाँ पर हमारे पास है six three eight zero, nineteen ninety five और सेवन थ्री सेवन जीरो, दो दो हज़ार दो सौ बीस, seventy eight two three zero. Again under the revision of pay as per the ninth joint note, ठीक है। और यहाँ पर सीनियर मैनेजमेंट ग्रेड स्केल, यानी कि तीन स्केल्स आपको दिख रहे होंगे। एक, एक आपको सबसे पहले दिखा एम एम जी एस टू, फिर आपको दिखा एम एम जी एस थ्री, फिर आपको दिखा senior management grade scale four. तो तीनों के अनुसार यहाँ पर आपके पास बहुत ही क्लैरिटी के साथ स्केल ऑफ पे यहाँ पर मेंशन्ड है। अब यहाँ पर एक बार बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। वो कैंडिडेट्स जो कि फर्स्ट फरवरी 2024 तक इस पर्टिकुलर एज लिमिट में फिट बैठते हैं वो ज़रूर ज़रूर इस फॉर्म को भर सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था 23 एंड 35। आगे चढ़ते हैं थोड़ा सा नेशनैलिटी की बात यहाँ पर हम कर लेते हैं। कैंडिडेट को citizen of India as a subject of Nepal or a subject of Bhutan, a Tibetan refugee who came over India before 1st January 1962 with the intention of permanently settling in India. फिर बात हो रही है वो व्यक्ति of Indian origin who has migrated from Pakistan, Burma, Sri Lanka, East African countries of Kenya, Uganda, United Republic of Tanzania, Zambia, Malawi, Zaire, Ethiopia and Vietnam with the intention of permanently settling in India, provided that the candidate belonging to the categories of second, third, fourth and fifth above shall be a person who is in favor certified the eligibility has been issued by the GOI, that is Government of India. तो यहाँ हमें समझ आ गई कि नेशनैलिटी और सिटीजनशिप की बात अगर हम कर रहे हैं तो क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर हैं प्यारे बच्चों। एज पर एक बार ज़रूर यहाँ पर डालेंगे। ऑन द रेगुलर बेसिस की बात हो रही है, क्लिक ऑन द एनेक्सचर। सबसे ऊपर सबसे फर्स्ट चीज़ जो हमने यहाँ पर पढ़ी थी फर्स्ट पैराग्राफ में 23 से 35 यहाँ पर हमें दिया हुआ था। इन द बिगनिंग ही मैंने ये चीज़ यहाँ पर आप लोग को बता दी थी, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियरली यहाँ पर मेंशन था from minimum was 23 and maximum was 35, वो कॉर्नर में लिखा है गाइस, ठीक है। चलिए आइए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। यहाँ से जो मेन मेन चीज़ें हैं, मुद्दे की चीज़ें हम सारी कर लेते हैं। हाँ जी, रिलैक्सेशन की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। रिलैक्सेशन पे आपको दिखेगा कि एस सी एस टी को पाँच साल की रिलैक्सेशन दी गई है यहाँ पर, which is here. Other backward classes OBC को यहाँ पर तीन साल, person with the permanent benchmark, person with the benchmark disabilities को यहाँ पर दस साल और एक्स सर्विसमैन को यहाँ पर प्यारे बच्चों फाइव ईयर्स का जो है यहाँ पर रिलैक्सेशन दिया गया है। आइए, और पाँच ही साल का person affected by the eighty four riots. चलिए आइए रिजर्वेशन की बात कर लेते हैं। ओसी कैटेगरी, ये सब कैटेगरी वाइज है। रिलैक्सेशन की हमने बात कर ली है। यहाँ पर मेन मेन चीज़ें थी जो हमें बहुत समझनी है। रेस्ट पीडीएफ आपके पास बिल्कुल बिल्कुल लग जाएगा, यहाँ पे घबराने की कोई भी बात नहीं है। एक बार हम देख लेते हैं इस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन का माय डियर सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है, वो बहुत ज़रूरी है। आइए जानते हैं सिलेक्शन प्रोसेस को।
तो ये ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा और नेम ऑफ द टेस्ट जो इसमें होंगे, एक आपके पास है इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट, ठीक है जी। इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट 25 मार्क्स का है, मैक्सिमम मार्क्स 25 है, ड्यूरेशन है इसकी 30 minute. Professional knowledge relevant to the post, post के ऊपर आधारित जो प्रोफेशनल नॉलेज है उसके ऊपर आधारित 100 नंबर यहाँ है, एक घंटे का ये पेपर है। General awareness with the special reference to the banking industry, यहाँ पर आपके पास फिर से 25 मार्क्स 30 मिनट के लिए हैं। तो ये स्ट्रक्चर कैसा होने वाला है, selection will be through the online test और the personal interview depending on the number of applicants eligible candidates, जो भी एप्लीकेंट्स है एलिजिबल कैंडिडेट्स है उनके ऊपर आधारित। तो जो ऑनलाइन टेस्ट है उसका हमने बाइफर्केशन यहाँ देख लिया है, थोड़ा सा आगे और चल लेते हैं। The above test except the English language will be available in bilingual, मतलब कि इंग्लिश लैंग्वेज को छोड़कर बाकी आपके पास बाइलिंगुअल अवेलेबल होंगे। Marks obtained in the English language will not be added while preparing the merit list, मतलब कि जो मार्क्स ऑब्टेन्ड है इंग्लिश लैंग्वेज में वो मेरिट वाले नहीं हैं, ठीक है ना जी। बाकी आपके दोनों सेक्शंस मेरिट वाले हैं। Qualifying marks stipulated above are for the general EWS category candidates, candidates belonging to the category SC, ST, OBC and PWD. Uh, filing in, filling in the vacancies reserved for the relevant category will be entitled to a relaxation of 5% of the marks stipulated for the general EWS category. अब पेनल्टी की बात कर लेते हैं यहाँ पर। There will be penalty for the wrong answers. For each question which a wrong answer has been given, candidate will be marked for 1/4, एक चौथाई यानी कि 0.25 की आपके पास 1/4 है ना, 1/4 एक चौथाई आपके पास यहाँ पर पेनल्टी लगने वाली है। इंटरव्यू की बात यहाँ पर कर लेते हैं। Merit of the candidates based on the benchmark, merit of the candidates, यहाँ पर मेरिट की बात हो रही है, based on the benchmarks obtained by them in online examination. Uh, जी हाँ, candidate securing the minimum qualifying marks stipulated for online test and ranking sufficiently high in order to the merit shall be called for the personal interview. Minimum qualifying marks, ठीक है, मतलब जो आपने अभी ऑनलाइन में आपके नंबर आए हैं उसके ऊपर आधारित आपको यहाँ पर इंटरव्यू के लिए कॉल आएगा। Mere passing in the online test shall not vest in vest any right on the candidate for being called for the personal interview. In case of equal marks by two or more candidates, the merit order of such group candidates will be on the basis of the date of birth, that is the candidate senior in age will be placed in the higher merit list. कई बार होता है ना यार, एक इंसान के साथ दूसरे इंसान के नंबर जो है वो मैच कर रहे हो, तो उस केस में प्रेफरेंस एज वाले को दी जाएगी जो कि सीनियर है। ठीक है, यहाँ पर क्या लिखा है, सीनियर इन एज। आइए अब यहाँ पर है the bank may conduct the selection process only on the basis of the interview without holding the online test. Interview के बेसिस पे आधारित पे ही आपका सिलेक्शन यहाँ पर निर्धारित है। Accordingly in the online examination if not conducted, adequate number of candidates as decided by the bank will be shortlisted for the interview based on their qualification, experience and overall suitability for the post. The total marks allotted for the interview are 100. Interview के लिए टोटल मार्क्स भी आपके 100 हैं। The minimum qualifying marks by these categories will be 40% and for S C, S T, O B C, P W D is 35%. The candidate called for the interview will be at the ratio of one is to three. जो इंटरव्यू पे बच्चे बुलाए जाएंगे ना, बच्चे कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा वो वन इज टू थ्री की रेशो में होगा। However the bank may increase और decrease the said ratio at its discretion. इसका फुल राइट बैंक के हाथ में है, वो बढ़ा भी सकते हैं, वो घटा भी सकते हैं। एज ऑफ now one is to three के रेशो के ऊपर आधारित यहाँ पर इंटरव्यू में कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा। आइए जी देखते हैं, सिलेक्शन पे थोड़ा सा गौर डालते हैं। If online examination and interview is conducted, selection will be through the online test and the personal interview. Depending on the number of applicants, in case test is conducted, the weightage ratio of the online examination and the interview will be 80-20. ठीक है, समझ में आ गया ना, ये ऑनलाइन का हो गया और ये 20 उसका हो गया। The combined final scores shall be arrived at the basis of the total scores obtained by the candidates in the online examination <clears throat> with reference to the banking industry, professional knowledge, ये सब चीज़ें, मतलब 80:20 के बेसिस पे आपका यहाँ पर जो सिलेक्शन है वो होगा। Merit list of the candidate based on, based on the marks obtained by them in the online examination and the interview prepared in the descending order. The final selection will be made on the basis of the merit list up to the number of vacancies. चलिए आइए आगे बात करते हैं। In case of equal marks obtained by two or more candidates, the merit order of such group of candidates will be on the basis of the marks obtained on the online examination. That is, candidate securing the higher marks in the online examination will be placed higher in the merit list. ये यहाँ पर higher आएगा, जिसके marks higher होंगे वो यहाँ पर higher place हो जाएगा। If the marks obtained in the online examination is equal or the online examination is not conducted, the merit will be on the basis of the date of birth, जो हमने अभी बच्चे डिस्कस कर लिया है, ठीक है ना। आइए ये एग्जामिनेशन सेंटर्स के बारे में है। List of documents produced at the time of interview as per applicable.
As applicable. यहाँ पर क्या होगा, print out of the valid interview call letter. एक तो इंटरव्यू के टाइम पर जो डॉक्यूमेंट्स चाहिए एक बार आइए उसको नज़र डाल लें। प्रिंट आउट चाहिए होगा, system generated print out of the online application form, आपका डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ चाहिए होगा, फोटो चाहिए होगी आपकी, मार्कशीट्स एंड सर्टिफिकेट्स की कॉपी चाहिए होगी आपकी। यहाँ पर प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन आपको सबको सब कुछ यहाँ चाहिए होगा at the time of your interview, ठीक है ना। इंटरव्यू के टाइम पर आपको इन सभी चीज़ों के प्रिंट आउट्स प्रूफ्स चाहिए होंगे वहाँ पर शो करने के लिए। इंपॉर्टेंट चीज़ें और हम देख लेते हैं। आइडेंटिटी वेरिफिकेशन है, फिर हमारे पास एग्ज़ाम रिलेटेड इंस्ट्रक्शंस है, which is okay okay so this is related to the report at the exam venue कि uh, mention in the admit card and or or informed by the SMS, mail, registered mobile number. Candidate should report at least 15 minute पहले। मतलब एग्जाम से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है, ये सेशंस हम और भी बहुत कर लेंगे। बस इतना जानना है आप लोगों ने कि दो चार चीज़ें जो इम्पोर्टेंट है। एक तो डेट 27 से शुरू होकर 10 अप्रैल तक है, 23 साल की उम्र से लेकर 35 साल तक आपके पास है, ठीक है। फिर आपके पास हमने अभी वैकेंसीज डिस्कस कर ली हैं, कौन सी पोस्ट में कितनी वैकेंसी है वो भी है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, सिलेक्शन का प्रोसेस क्या होने वाला है वो भी मैंने आप लोग के साथ डिस्कस कर लिया है। एक आपके पास ऑनलाइन टेस्ट होने वाला है और दूसरा आपके पास इंटरव्यू के बेसिस पर यहाँ पर सिलेक्शन होने वाला है, ठीक है जी। चलिए आगे देखते हैं। तो how to apply, application, registration, payment of the fees, photograph, signature, left hand thumb impression, right hand declaration, upload, ये ज़रूर याद रखना है 27 से 10 तक का। And mode of the application, no other mode of the application will be accepted. सिर्फ और सिर्फ कैंडिडेट इसको ऑनलाइन ही कर सकते हैं, ठीक है जी। चलिए, before applying candidate should scan their photos. अब अप्लाई करने से पहले पहले आपको जो चीज़ें करनी है देख लो। एक वैलिड ईमेल आईडी हो, अपनी photograph, scan, signature, left hand impression, hand written declaration, ये सब कुछ हो ताकि आप अपलोड कर सकें, ठीक है ना। एक वैलिड आईडी प्रूफ भी हो, Aadhaar, PAN, driving licence, whatever जो आपके पास वैलिड है, ताकि आप जब फॉर्म भर रहे हो तो कोई दिक्कत ना आए वहाँ पर, ठीक है जी। आगे बात करते हैं, एप्लीकेशन की बात यहाँ पर कर रहे हैं हम। अगेन 27 से 10 तक है, बोथ डेज इंक्लूडेड, इंक्लूसिव, मतलब ये वाला दिन और ये वाला दिन इंक्लूसिव है, 27 और 10 तारीख अप्रैल इंक्लूसिव है। अमाउंट की बात करते हैं, जनरल एंड अदर्स की फीस यहाँ पर आठ सौ पचास रुपये है, एक सौ पचहत्तर रुपये है S C, S T and P W D का फीस, फीस की यहाँ पर बात हो रही है, ठीक है जी। And other intimation charges only, applicable fees and intimation charges.
एप्लीकेशन का प्रोसेस एक बार ज़रूर देख लेते हैं क्या करना है प्यारे बच्चों। ये रही हमारी वेबसाइट www.bankofindia.co.in। आप यहाँ जाएंगे, ऑप्शन में अप्लाई ऑनलाइन करेंगे, जहाँ पर नोटिफिकेशन आ रहा है। चीज़ें मैंने सब कुछ डिस्कस कर ली हैं आपके सामने, सिलेक्शन का प्रोसेस डिस्कस कर लिया है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन हमने डिस्कस कर लिया है, एज हमने डिस्कस कर लिया है, वैकेंसी हमने डिस्कस कर ली, फीस हमने डिस्कस कर ली, डॉक्यूमेंट्स हमने डिस्कस कर लिए। लेकिन अगर कोई भी दिक्कत लगती है आपको या लगता है कि मैम कैसे अप्लाई करें या कुछ चीज़ ऐसी समझ में नहीं आई, तो नीचे दिए कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर कमेंट करके मुझे बताएंगे, बिना किसी झिझक के पूछ लेंगे अपने अपने क्वेश्चन। ठीक है जी, ऑल राइट, आई थिंक सभी चीज़ें हमने यहाँ पर कवर कर ही ली हैं। क्या क्या स्कैन करके पहले से रखना है वो भी मैंने आप लोग को बताया है। एक इन्फॉर्मेशन मैं छोटी सी और भी यहाँ पर ऐड करना चाहती हूँ आप लोगों के सामने। मुझे नहीं पता कि आप लोग को ये इन्फॉर्मेशन है या नहीं, लेकिन प्यारे बच्चों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि आप मेरे साथ हर दिन, हर दिन आप मेरे साथ सुबह 10 बजे ऑनलाइन जुड़ते हैं। तो 10 ए एम ऑनलाइन आपके साथ मैं लाइव आती हूँ यहाँ पर। कहाँ पर जी? यूट्यूब पर। कौन से चैनल पर आती हूँ? Bankers way, ठीक है, bankers way Unacademy official YouTube channel पर मैं आपके साथ 10 बजे लाइव यहाँ पर हर दिन आती हूँ। अपार्ट फ्रॉम that, इससे इम्पॉर्टेंट थोड़ी सी बात और समझ लेंगे। वो बच्चे जो मुझे खोज नहीं पा रहे, जिनको नहीं पता कि मैम आपका सेशन कहाँ मिलेगा, कब मिलेगा, कैसे मिलेगा, आप Unacademy की लर्नर एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे। जैसे ही आप लोग ऐप को डाउनलोड करते हैं, बैंक एग्जाम्स यहाँ डाला, मेरा नाम सर्च में डालेंगे Amritpal Sodhi, you will type in the search column. तुरंत जाते ही इस पेज को प्यारे बच्चों आप लोग फॉलो कर लेंगे और यहाँ पर देखेंगे मेरे ये फ्री क्लासेस और फ्री बैच। फ्री क्लास हर दिन आपको मेरी 12 बजे को डेली, मंडे से सैटरडे डेली 12 बजे मेरी एक फ्री क्लास मिलेगी। कहाँ पर? एप्लीकेशन के ऊपर ही मिलेगी। इस पेज को फॉलो कर रहे होंगे तो ज़रूर आपको मेरी क्लासेस यहाँ पर दिख जाएंगी। नंबर टू, कुछ डिज़ायर्ड बैचेस, एक बैच ऑलरेडी चल रहा है आरबीआई ग्रेड बी के लिए स्टूडेंट्स आपके लिए, और एक बैच 4 बजे को मेरा फिर से चल रहा है फाउंडेशन बैच के लिए। मतलब वो बच्चा फाउंडेशन यानी कि अपनी नींव स्ट्रॉन्ग करना, किसी भी बच्चे की अगर इंग्लिश में कमज़ोरी है, समझ में नहीं आता, तो वो बैच जहां पर शायद एक नाउन का ही टॉपिक ले लीजिए, ये मैं आपको 4 क्लासेस में कवर करवा रही हूँ। 4 क्लासेस का मतलब जान रहे हैं, मतलब topic wise detailed application, rules के ऊपर आधारित questions, topic wise worksheets, concept clarity, rules clarity, वो सब कुछ हम यहाँ पर कर रहे हैं। तो अगर आप इस बैच को खरीदना चाहते हैं या देखना चाहते हैं तो तुरंत आप मेरे मल्टीपल बैचेस को यहाँ पर देख सकते हैं इसके ज़रिए। अगेन आप इसी पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके पास ऑप्शन आ जाएगा।
ठीक है जी, आपके पास ऑप्शन यहाँ बहुत बखूबी आ जाएगा ऑप्शन, और उस ऑप्शन पे जाकर जैसे ही इसको क्लिक करते हैं आप इसका planner, brochure, about the batch, एक एक डेमो सेशन सब कुछ देख पाएंगे। और एनरोल करने के लिए जैसे ही आप एनरोल नाउ पर जाएंगे, अमृत जीरो सिक्स अप्लाई कर आपको मिल जाएगा मैक्सिमम डिस्काउंट। तो उस मैक्सिमम डिस्काउंट से आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। और हर दिन, हर दिन मतलब कि एक क्लास मेरी आपके साथ दस बजे को होती है, एक क्लास बारह बजे को होती है। ये दोनों सेशंस बिल्कुल फ्री हैं। ये सेशन यूट्यूब पे है, ये सेशन एप्लीकेशन पे मिलेगा, और जो मेरे पेड बैच हैं दो बजे चार बजे, ये भी आपको ऐप पे ही मिलेंगे। ठीक है जी, कोई भी इंफॉर्मेशन जो आपको लगा हो कि अभी तक नहीं समझ पाए तो प्लीज़ जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट लगा देंगे। पीडीएफ नीचे स्पेशली अटैच कर दूंगी ताकि कोई भी दिक्कत ना आए। Wishing you all the very best. Form को ज़रूर देखना, समझना, कहीं दिक्कत लगे ज़रूर पूछना दोस्तों। मिलेंगे कल सुबह दस बजे live only on Bankers Way. Thank you.